दोस्तों कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आज मेरे पास नोकिया का एक कीपैड मोबाइल रिपेयर होने के लिए आया हुआ है। कस्टमर जब मेरे पास लेके आया तो बोला कि ये चार्ज नहीं हो रहा है और बिल्कुल डेड है। यानी कि अब जब हमारे पास ये सेट आया तो हम क्या चेक करें? कस्टमर ने बोला कि यार चार्ज नहीं हो रहा, तो मैंने इसका जो है चार्जिंग जैक वगैरह चेक किया है और जैक वगैरह बिल्कुल ठीक था, थोड़ा साफ़ वगैरह किया। तो असल में बैटरी का वोल्टेज भी मैंने चेक किया तो बैटरी का वोल्टेज बहुत कम था, यानी कि 1.56 वोल्ट समथिंग था। तो यानी कि मोबाइल में बैटरी भी बहुत कमज़ोर थी और जैक भी बिल्कुल ओके था। अब मैंने किया क्या कि भाई इसमें जब कस्टमर ने बताया कि चार्जिंग की समस्या है तो मेरा एक जो है यहाँ पर उस हिसाब से बैटरी को पहले फुल किया मैंने दूसरे मोबाइल पे लगा के और उसके बाद मैंने इसको ऑन करके देखा। अब मोबाइल जब ऑन किया तो इसमें समस्या कुछ और निकली। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, इसमें जैक वगैरह ओके था, समस्या कुछ और थी, कस्टमर ने इसको इसको कुछ और प्रॉब्लम समझा। अब देखिए मोबाइल ऑन हो चुका है बट आपको यहाँ पर कुछ भी दिख नहीं रहा होगा। अच्छा, हल्के से अक्षर में आपको नोकिया लिखा हुआ जरूर दिख रहा होगा, शायद यहाँ पर हल्का सा ध्यान दोगे तो दिख भी जाएगा। अब देखिए यहाँ पर लाइट जल गई है, सिर्फ कीपैड की लाइट जली और डिस्प्ले की लाइट नहीं जली है। प्रॉब्लम इसमें डिस्प्ले की लाइट का है। अब देखिए डिस्प्ले की लाइट ही नहीं जलेगी तो होगा क्या, कस्टमर को लगेगा यार बैटरी चार्ज नहीं हो रही है, सिर्फ ऑन हो रहा है बंद हो जा रहा है, ऐसा कस्टमर को लगेगा। बट हुआ क्या कि इसमें डिस्प्ले की लाइट यहाँ पर नहीं जल रही थी। अब देखिए काफ़ी बार होता है कस्टमर तो सिर्फ एक अंदाजन लेके आता है और हमें देखना पड़ता है कि इसमें प्रॉब्लम असल में है क्या। अब यहाँ पर जो डिस्प्ले की लाइट का प्रॉब्लम है वो कहाँ से हो सकता है। अब सबसे पहले हमें करना क्या है, यहाँ पर ज़रा ध्यान दीजिएगा। हल्का सा यहाँ पर देखिए वाटर डैमेज भी हुआ है, देखिए हल्का इसका हल्का सा यहाँ पर देखिए कार्बन यहाँ पर लगा हुआ है, ये देखिए जंग सा लगा हुआ है। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें चेक करना है कि जो डिस्प्ले में एलईडी लगी हुई है वो सही है या फिर नहीं। तो इस टेप को सबसे पहले उतार के हमें वो चेक करना है। तो यहाँ पर देखिए अगर एलईडी सही है, ट्रैक की कोई प्रॉब्लम है तो उसको कैसे ठीक करते हैं ये भी आपको बताऊंगा। एक शॉर्टकट जंपर के तरीके भी, जंपर के थ्रू मैं भी आपको बता दूंगा कि किस तरीके से उसको ठीक किया जाता है। अच्छा, एनोड की लाइन में हल्का सा मुझे यहाँ पर लग रहा है कि ये कार्बन है, तो सबसे पहले तो यहाँ पर मैं करूँगा क्या कि इस पत्ते को यहाँ से डिस्कनेक्ट कर लूँगा। यहाँ से डिस्कनेक्ट हो चुका है और ये है हमारा डिस्प्ले की लाइट का पत्ता, ये देखिएगा एनोड और कैथोड। अब यहाँ पर करना क्या है, मुझे मल्टीमीटर को डायोड मोड में रखकर यहाँ पर चेक करना है।
मल्टीमीटर को मैंने डायोड मोड पर रखना है और उसको चेक करना है। मल्टीमीटर को डायोड मोड पर रख लिया है और ये जो पत्ता मैंने डिस्कनेक्ट किया है जो डिस्प्ले की तरफ को जा रहा है, उसमें हमने देखिए इन दोनों पॉइंट्स में इस तरीके से एनोड कैथोड में हमने प्लस माइनस को टच करना है। आप देखोगे तो डिस्प्ले पे हल्का सा लाइट जल रही है, ये देखो दिख रहा होगा शायद आपको यहाँ पर इस तरीके से, यानी कि जो इसकी डिस्प्ले की एलईडी है वो बिल्कुल प्रॉपरली वर्किंग में है। प्रॉब्लम कहाँ से है? प्रॉब्लम इस डिस्प्ले के अंदर जो इस एलईडी के लिए वोल्टेज आ रही है, मे बी उससे हो सकता है, इस पत्ते में कोई ना कोई ट्रैक हो सकता है, गला हुआ हो, कटा हुआ हो, या तो यहाँ पर आप एक काम कर सकते हो कि इसको यहाँ पर निकाल कर दोबारा से सारे पॉइंट्स को दोबारा से सोल्डरिंग कर सकते हो, नहीं तो एक छोटा सा जंपर भी आप यहाँ पर लगा सकते हो, जिससे इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन हंड्रेड वन परसेंट हो जाएगा। अच्छा, मैं यहाँ पर सबसे पहले करता क्या हूँ कि यहाँ पर इसको सोल्डरिंग कर लेता हूँ और इसमें से एक जंपर देता हूँ। पर आपको बताना चाहूँगा, जैसे हमारे एंड्रॉयड मोबाइल में होता है, एलईडी जो होती है उसको 18 वोल्ट लगभग चाहिए होती है चालू होने के लिए, बट इसके अंदर जो एलईडी होती है उसको 3 वोल्ट की चाहिए, यानी कि लगभग ढाई तीन वोल्ट में एलईडी यहाँ पर काम करती है। इसमें एंड्रॉयड वाला सिस्टम नहीं होता इसकी डिस्प्ले की एलईडी में, ठीक है। अब यहाँ पर करना क्या है हमें, इसमें एक कीपैड के लिए भी एलईडी लगी हुई है, वो है ये वाली जो कि इसके जस्ट पीछे है। अब इस एलईडी से हमने एक जंपर देना है। पहले आप यहाँ पर ध्यान से देख लो, इस एलईडी को भी हमने टेस्ट करना है डायोड मोड पे कि या यहाँ पर इसका पॉजिटिव नेगेटिव कौन सा है। देखिए हमें पता चल गया, एलईडी यहाँ पर देखिए जल रही है, इसके पॉइंट्स यहाँ पर ये है, तो ये इसका पॉजिटिव है। इसमें मैं मार्क मार्कर से पॉजिटिव यहाँ पर लगा लेता हूँ, या हल्का सा यहाँ पर एक देखिए ये हमारा पॉजिटिव का है और ये नेगेटिव का हमें पता चल गया। पर हमें कंफर्म हो गया कि प्लस माइनस इस एलईडी का यहाँ पर है, ठीक है। अब यहीं से हमें पहले प्लस से एनोड तक का जंपर यहाँ पर मारना है, प्लस से एक जंपर मारना है एनोड तक के लिए। तो चलिए सबसे पहले एक जंपर मारते हैं यहाँ पर और देखते हैं क्या ये वर्किंग में है या फिर नहीं। तो यहाँ पर मैंने जंपर लगा लिया, आप देख सकते हैं यहाँ पर जो एनोड लिखा हुआ है <clears throat> वहाँ से एक जंपर वायर मैंने मारी है, स्पेशली जंपर वायर होती है, आप इसको एयरफोन वगैरह से निकाल सकते हैं या कॉइल से निकाल सकते हैं। तो जंपर वायर मैंने मारी यहाँ से, सिर्फ टेस्ट करने के लिए भी मारी हुई है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये देखिए पॉजिटिव जो इसका पॉइंट है, ये देखिए जो इसका पॉजिटिव पॉइंट है इस वाली एलईडी का, उससे मैंने इस जंपर को मारा हुआ है। अब इसको मैं एक बारी चालू करके देख लेता हूँ। चलिए डिस्प्ले को मैं सेट कर लूँ। फिलहाल अभी टेम्प्रेरी ये मारा हुआ मैंने, कोई परमानेंट नहीं है, सिर्फ टेस्ट करने के लिए, काम करता है कि नहीं इसमें, इसीलिए। अब इसको ऑन करते हैं।
परफेक्टली काम करना शुरू कर दिया इसने। नोकिया लिखा हुआ गया और लाइट यहाँ पर जल रही है। अभी वेट करेंगे। अब देखिए इसमें, देखिए एलईडी इसमें कीपैड का भी जल गया है। तो बस एक छोटा सा जंपर आप मारिएगा और ये लाइट का जो प्रॉब्लम का है सॉल्यूशन हो जाएगा। देखिए सारा परफेक्टली वर्क कर रहा है इसमें। देखिए यहाँ पर है, ये है, सब परफेक्टली वर्क कर रहा है, कोई भी यहाँ पर प्रॉब्लम अब नहीं है। सिर्फ लाइट का प्रॉब्लम था और एक जंपर मारने से इसका सॉल्यूशन इजीली हो चुका है। तो मैंने आपको बता दिया कहाँ से कहाँ तक का जंपर मारना है, कोई भी यहाँ पर प्रॉब्लम आपको नहीं होने वाली है। अब देखिए अगर आप डिस्प्ले के पत्ते को निकालते हैं तो काफ़ी बार क्या, अगर आप ज़्यादा इसमें परफेक्ट नहीं है इस डिस्प्ले में रिपेयर करने में, तो क्या होता है कभी काफ़ी बार पत्ता कट जाता है, काफ़ी बार प्रॉब्लम हो जाती है। तो इस इतना ज़्यादा बवाल ना करके आप सीधे एक जंपर मारिएगा, सॉल्यूशन हंड्रेड वन परसेंट हो जाएगा। ठीक है, अब मैं इसको कवर कर लूँगा सही तरीके से, जो जंपर वायर बाहर ओपन है उसको अच्छी तरीके से कवर कर लूँगा ताकि वो टच ना हो, और अच्छी तरीके से उसको पैक कर लूँगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो लाइक करके शेयर करना ना भूलिए, और ऐसी वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को थोड़ा सा सपोर्ट कीजिए। अच्छी से अच्छी वीडियो और छोटी छोटी आपको जानकारी देते रहूँगा, कुछ नया सिखाता रहूँगा। शुक्रिया।